नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Sparsh classes में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक रहेगा Gifted Child, प्रतिभा संपन्न बालक। आज का जो टॉपिक है ये भी हमने कल बात की थी मेंटली रिटार्डेड की, यानी कि मान मानसिक मंदता वाले बच्चों की, और आज हम बात करेंगे प्रतिभा संपन्न बालकों की। ये टॉपिक भी B Ed first year, B Ed second year दोनों ही ईयर के लिए इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ईयर में growing up as a learner में आपका ये टॉपिक आता है और सेकेंड ईयर में आपका इंक्लूसिव स्कूल में, inclusive education में आपका ये टॉपिक आता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है लॉन्ग क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करेंगे आज की इस वीडियो को। दोस्तों गिफ्टेडनेस यानी कि प्रतिभा संपन्न बालक, मतलब वो बालक वो बालक जिसमें किसी तरह की एक प्रतिभा हो, ठीक है, जो नॉर्मल लोगों से हटकर हो। डेफिनेशन देखते हैं क्या है इसकी। प्रतिभा संपन्न बालक अधिक क्षमता वाले होते हैं, यानी कि जिनमें नॉर्मल बच्चों से बहुत ज़्यादा एबिलिटी हो, बहुत ज़्यादा कैपेसिटी हो, अधिक योग्यता हो। मेंटली रिटार्टेड में हमने पढ़ा था कि नॉर्मल एवरेज से क्या होती है, उनकी जो इंटेलिजेंसी होती है वो कम होती है, लेकिन गिफ्टेड में जो उनकी इंटेलिजेंसी होती है वो नॉर्मल से एवरेज से बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो उनको हम कहते हैं प्रतिभा संपन्न बालक, Gifted Child. प्रतिभा संपन्न बालक की योग्यता क्षमताएं समान आयु वाले बच्चों से अधिक होती है, मतलब जो उनके सेम एज ग्रुप के बच्चे हैं उनसे ज़्यादा होती है। कुछ अब इसमें जो I Q का लेवल है वो अलग अलग साइकोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंग अलग अलग है। कुछ साइकोलॉजिस्ट, कुछ विद्वान तो ऐसे जो मानते हैं कि जो Gifted Child है उनका I Q one twenty से ज़्यादा होता है, ठीक है। वहीं कुछ ऐसे भी साइकोलॉजिस्ट हैं जो ये मानते हैं कि Gifted Child का I Q जो होता है वो वन फिफ्टी से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो कोई तो मानता है वन ट्वेंटी और कोई कोई मानता है वन फिफ्टी से ज़्यादा। कोल्सनिक ने डेफिनेशन दी थी Gifted Child की कि वह हर बच्चा जो अपने आयु के बच्चों से किसी भी योग्यता में अधिक हो, ज़्यादा हो, और जो हमारे समाज के लिए महत्वपूर्ण योगदान दे, यानी कि बहुत महत्वपूर्ण कार्य करे हमारे समाज को लेकर, तो उन्हें प्रतिभा संपन्न बालक कहते हैं। ये कोल्सनिक ने डेफिनेशन दी थी Gifted Child की। कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें प्रतिभा संपन्न बालकों की क्या क्या विशेषताएं होती हैं, तो सबसे पहला पॉइंट है आपका कि विशेष तार्किक सोच, कुछ नया सीखने की उत्सुकता और समस्या को सुलझाने वाला व्यवहार इनमें होता है। मतलब अगर हम बात करें कि प्रतिभा संपन्न बालकों की क्या विशेषता होती है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, या कहें तो इनको कैसे पहचाना जा सकता है, तो सबसे पहले तो यही पॉइंट है आपका कि इनमें कुछ विशेष तार्किक सोच होती है, एडवांस्ड लेवल की जो है होती है, इनमें लॉजिकल थिंकिंग होती है, ठीक है। क्यूरियोसिटी होती है, किसी भी चीज़ को जानने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुकता होती है, हर चीज़ को वो जानना चाहते हैं, ठीक है। एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग बिहेवियर, यानी कि समस्या को सुलझाने वाला जो व्यवहार होता है वो इनमें अधिक पाया जाता है। कोई भी प्रॉब्लम दे दें तो वो क्यूरियोसिटी रहेगी उनमें, एक तो हर नई चीज़ को जानने की क्यूरियोसिटी रहेगी, हर चीज़ को सोचने का एक एडवांस लेवल की वो सोच रखेंगे, एडवांस लेवल पर लॉजिकल थिंकिंग कर सकेंगे, ठीक है। और कोई भी प्रॉब्लम दे दें उनको वो सुलझाने की पूरी कोशिश करते हैं अपनी तरफ से। नेक्स्ट है advance level of original and creative thinking, यानी कि इनमें एडवांस लेवल की ओरिजिनल अपनी खुद की और क्रिएटिव थिंकिंग होती है, यानी कि रचनात्मक रूप से ज़्यादा सोचते हैं, क्रिएटिवली ज़्यादा सोचते हैं। High level of intrinsic motivation and self esteem, यानी कि इनमें हाई लेवल का इंट्रिंसिक मोटिवेशन होता है, ठीक है, यानी कि आंतरिक प्रेरणा होती है और सेल्फ एस्टीम आत्मसम्मान होता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस इनमें बहुत ज़्यादा होता है। Independent and non conformist thinking, स्वतंत्र होते हैं और गैर अनुरूपवादी सोच वाले होते हैं, ये नॉन कन्फर्मिस्टिक थिंकिंग वाले होते हैं और इंडिपेंडेंट होते हैं, स्वतंत्र होते हैं। प्रॉब्लम की बात करें, प्रतिभाशाली बच्चों की क्या समस्याएं होती हैं उन पर एक नज़र डालते हैं। प्रतिभाशाली बच्चों के सामने सबसे बड़ी समस्या होती है अन्य बच्चों के साथ समायोजन की। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो मानसिक रूप से मंद बच्चे हों उन्हीं को ही एडजस्ट करने में प्रॉब्लम होती है। गिफ्टेड बच्चों को भी, Gifted Child को भी एडजस्ट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और Gifted Child की मेन प्रॉब्लम यही होती है कि वो नॉर्मल एवरेज बच्चों के साथ एडजस्ट नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि उनको हर चीज़ हाई लेवल पर चाहिए होती है। अगर क्लास की बात करें, क्लास में जो टॉपिक चल रहा होता है, जो टॉपिक आप टीचर पढ़ा रहे हैं, तो वो नॉर्मल वे में पढ़ाएंगे, नॉर्मल चिल्ड्रन के अकॉर्डिंग पढ़ाएंगे, लेकिन जो Gifted Child होंगे वो उस चीज़ को जल्दी समझ लेते हैं, तो वो उसमें बोर होने लगते हैं उस चीज़ में, ठीक है, क्योंकि उनके पास हाई लेवल की थिंकिंग है। तो उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किसमें आती है? एडजस्ट करने में। प्रतिभाशाली बच्चों के सामने सबसे बड़ी समस्या आती है कि वो एडजस्ट नहीं कर पाते। प्रतिभाशाली बच्चे अपने कक्षा के अन्य बच्चों के साथ अपने वातावरण में आसानी से नहीं मिल पाते हैं। ऐसे बच्चों की समस्या का केंद्र उनकी ज़रूरत होती है। जैसे कि ऐसे बच्चे सृजनात्मक कार्य और खोज कार्य करना अधिक पसंद करते हैं। अभी हमने बात करें जो जो Gifted Child होते हैं उनमें क्रिएटिव थिंकिंग होती है, अलग अलग तरीके से उन्हें जानने की कोशिश रहती है, क्यूरियोसिटी रहती है। अब आपने देखा होगा कि क्लास में एक या दो बच्चा तो ज़रूर होता है ऐसा जो हर बात पर क्वेश्चंस पुट अप करते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है, उनकी क्यूरियोसिटी होती है जानने की। आप कोई भी टॉपिक पढ़ा दीजिए, उसमें अंदर तक डिटेल में जा जाकर वो क्वेश्चंस को पुट अप करेंगे, ठीक है।
ऐसे बच्चों को अधिक ज्ञान की ज़रूरत होती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज को लेने की कोशिश करते हैं और जहाँ वो नहीं मिलेगी वहाँ पर उन्हें एडजस्ट करने में प्रॉब्लम होगी। ऐसे बच्चे की विशेष योग्यता को सही विकास की ज़रूरत होती है। एक खास बात यह है कि कोई Gifted Child है, उसमें उत्सुकता है किसी चीज़ को जानने के लिए या कोई भी टॉपिक के बारे में वो डिटेल में जानना चाहते हैं, तो ज़रूरत है कि उनको डिटेल में जानकारी मिले। अगर नहीं मिलेगी तो उनके साथ तो भी उनके जो डेवलपमेंट है वो अच्छे से नहीं हो पाएगा, प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट है, ऐसे बच्चों को आत्म अभिव्यक्ति की आवश्यकता होती है। ठीक है, ये सेल्फ एक्सप्रेशन ज़्यादा चाहते हैं या अपनी अभिव्यक्ति को, अपने थॉट्स को बहुत ज़्यादा शेयर करना चाहते हैं, खुद के विचारों को लोगों के सामने रखना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो बात करें कि ऐसे बच्चों की कैसे शिक्षा होनी चाहिए, किस तरह से इनकी एजुकेशन करानी चाहिए। तो प्रतिभाशाली बालकों की शिक्षा में अगर बात करें, एजुकेशन फॉर गिफ्टेड चिल्ड्रन की अगर बात करें, तो सबसे पहला पॉइंट है कि सहायक और चुनौतीपूर्ण शिक्षण वातावरण होना चाहिए। मतलब एनवायरनमेंट जो है, लर्निंग एनवायरनमेंट जो है वो सपोर्टिव होना चाहिए, बच्चों को सपोर्ट करता हो और चैलेंजिंग हो, चुनौतीपूर्ण हो। जितना चैलेंजिंग एनवायरनमेंट होगा वो बच्चों को सीखने में उतना ही मज़ा आएगा, क्योंकि ऐसे बच्चे क्रिएटिव सोचते हैं, ऐसे बच्चों को चैलेंज एक्सेप्ट करने में मज़ा आता है, वो उस चैलेंज को स्वीकार करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं। तो जितना ज़्यादा चैलेंजिंग हो उतना ज़्यादा उनको इंटरेस्ट आएगा। Special attention and educational programs, विशेष ध्यान और शैक्षिक कार्यक्रम, ऐसे बच्चों पर स्पेशल अटेंशन दी जानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेंटली रिटार्डेड या बैकवर्ड चिल्ड्रन पर ध्यान दिया जाए, गिफ्टेड चिल्ड्रन पर भी एक स्पेशल ध्यान देने की ज़रूरत होती है। और एजुकेशनल प्रोग्राम्स और शैक्षिक कार्यक्रम अलग अलग तरीके के, इफेक्टिव टीचिंग मेथड्स, ऐसे बच्चों को अलग अलग तरीके के प्रभावी शिक्षण विधियों की ज़रूरत होती है और इफेक्टिव करिकुलम, प्रभावी पाठ्यक्रम की ज़रूरत होती है। ये तो हुई उसके बाद। अगर नॉर्मल क्लास की बात करें, कोई बच्चा ऐसा है जो कि गिफ्टेड है, सीधी सी बात है अगर गिफ्टेड है तो वो एडजस्ट नहीं कर पाएगा, उसको हर चीज़ थिंकिंग, क्रिएटिव थिंकिंग चाहिए। मान लीजिए आप एक टॉपिक पढ़ा रहे हैं, आप एवरेज बच्चों के अकॉर्डिंग, एवरेज I Q के अकॉर्डिंग उसको धीरे नॉर्मल स्पीड से पढ़ा रहे हैं, ठीक है। अब नॉर्मल स्पीड में जो Gifted Child है वो बोर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो तो एडवांस लेवल की थिंकिंग रख, रखता है, वो चीज़ों को जल्दी समझ लेता है। आपने एक बार कोई बात समझाई, उसने समझ ली, अब आप उसको जब एक्सप्लेन कर रहे होते हैं वो उसके लिए बोरिंग काम होता है। तो ऐसे टाइम पे ज़रूरत है, अगर वो बीच बीच में क्वेश्चंस पुटअप कर रहे हैं तो क्लास में इस कंडीशंस में एक टीचर को करना चाहिए कि जो गिफ्टेड चिल्ड्रन होते हैं उसको कुछ ना कुछ चैलेंज देते रहें बीच बीच में, उसके लिए एक स्पेशल काम उसको देते रहें।
जैसे उसको इंक्लूड कर लेना अपने साथ, उससे कोई क्वेश्चंस बीच बीच में पुटअप करते रहें ताकि जो उसका ध्यान है वो उसी में ही फोकस्ड रहे टॉपिक में। तो ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन में आपके क्वेश्चंस आ जाते हैं, एक Gifted Child, बैकवर्ड चाइल्ड और, और मेंटली रिटार्टेड चाइल्ड, इनमें से एक दो एक क्वेश्चन आपका लॉन्ग क्वेश्चन में ज़रूर देखने को मिलेगा। बाकी सभी वीडियोस अगर आपने नहीं देखी है तो लिंक पूरी प्लेलिस्ट का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सभी प्लेलिस्ट को एक साथ लिंक हमने बनाए हुए हैं, अलग अलग सब्जेक्ट वाइज। psychology का अलग बनाया हुआ है, फिलोसफी का अलग है, कंटेम्प्रेरी की अलग है। सभी प्लेलिस्ट बनाई हुई है और सभी का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग जाकर देख सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आने वाली वीडियो में। आज के लिए धन्यवाद।